दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए Manoj free dish YouTube channel को और साथ में दबा दीजिए इस बेल के आइकन को ताकि आपको मिले सारे लेटेस्ट वीडियो की जानकारी सबसे पहले। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Manoj free dish YouTube channel पे। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको Wezone 8007 के लिए एक नई सॉफ्टवेयर अपडेट देने वाले हैं। उस सॉफ्टवेयर अपडेट में दोस्तों आपको एक नया यूज़र इंटरफेस मिलेगा और साथ ही में वो सारे ऑप्शन मिलेंगे जैसे कि DSCAM, शेयरिंग और भी कुछ नए ऑप्शन दोस्तों आपको उस सॉफ्टवेयर में मिलेंगे। तो चलिए सॉफ्टवेयर अपग्रेड कर लेते हैं। दोस्तों सॉफ्टवेयर अपग्रेड करने से पहले एक बात मैं आपको बता दूं, जिन भाइयों के भी पंद्रह zero six T eight zero zero seven और एट ज़ीरो ज़ीरो नाइन बंद पड़े हैं वो हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। हम उनको बताएंगे कि किस तरह से आप उन बंद पड़े बॉक्स के अंदर पेड चैनल चला पाओगे। तो यहाँ पर दोस्तों मैंने मेनू बटन दबा दिया है। उसके बाद दोस्तों मुझे जाना है सेटिंग वाले ऑप्शन में। जैसे मैं सेटिंग वाले ऑप्शन में जाता हूँ तो यहाँ पर दोस्तों मुझे एक ऑप्शन मिलता है अपग्रेड नाम का। अपग्रेड वाले अपग्रेड वाले ऑप्शन पर जाकर दोस्तों मैं, मैं रिमोट से ओके बटन दबा देता हूँ। तो उसके बाद मुझे यहाँ पर और एक नया ऑप्शन दिखाई देता है U S B slash card upgrade, उसे भी मैं ओके दबा देता हूँ। तो उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो भी पेन ड्राइव मेरे सेट टॉप बॉक्स से कनेक्टेड है उस पेन ड्राइव के अंदर जो भी सॉफ्टवेयर मैंने कॉपी करके रखा है वो मुझे यहाँ पर दिखाई देगा। तो यहाँ पर मैंने सॉफ्टवेयर जो रखा है पंद्रह zero six T new dot bin, इसे मैं अब अपने सेट टॉप बॉक्स में अपग्रेड करने वाला हूँ। तो यहाँ पर उस फाइल को सेलेक्ट करके मुझे ओके बटन प्रेस करना है। उसके बाद जो है मेरी सॉफ्टवेयर अपग्रेड की प्रोसेस यहाँ पर शुरू हो जाएगी। तो आप देख सकते हो यहाँ पर सॉफ्टवेयर अपग्रेड की प्रोसेस शुरू हो चुकी है। Read data, erase flash, upgrade flash and restart system, ऐसी चार चीज़ें यहाँ पर होती है। और साथ ही में यहाँ पर एक वार्निंग मैसेज है, please don't turn off the power. अगर जब भी आप सॉफ्टवेयर अपडेट करते हो उस दौरान आपकी लाइट जाती है तो आपका सेट टॉप बॉक्स डेड हो सकता है। तो यहाँ पर इस बात का आपको सबसे ज़्यादा ख्याल रखना है। तो हमारा जो सेट टॉप बॉक्स है वो लगभग अपग्रेड हो चुका है, 90%, 95% हमारा अपग्रेड हो चुका है। अब इसके बाद जो है हमारा सेट टॉप बॉक्स जो है रिबूट हो जाएगा। तो नए वाले सेट टॉप, नए वाले सॉफ्टवेयर में कोई बूट लोगो आपको नहीं मिलेगा, सीधा ही आप यहाँ पर जो है आपका बॉक्स ऑन हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों इस सेट टॉप बॉक्स का मैं आपको यूज़र इंटरफेस दिखा दूँ। तो ये नए सॉफ्टवेयर का यूज़र इंटरफेस दोस्तों आप देख सकते हो कुछ इस तरह से इस नए सॉफ्टवेयर में आपको यूज़र इंटरफेस दिखाई देगा। तो ये जो सॉफ्टवेयर है दोस्तों ये करने से आपके बहुत सारे प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगे। यहाँ पर दोस्तों मैं आपको इंस्टॉलेशन मेनू में दिखा दूँ कि हमें वही वही सारे ऑप्शन मिलते हैं जो कि हमें 8007 के ओरिजिनल ऑप्शन में मिलते थे, लेकिन यहाँ पर जो सॉफ्टवेयर का यूज़र इंटरफेस है ये थोड़ा सा अलग है और दिखने में भी काफ़ी अच्छा लगता है। अगर आपको ये सॉफ्टवेयर अपग्रेड करना है तो आप कर सकते हो आपके सेट टॉप बॉक्स में। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बता दूं, जिनके भी सेट टॉप बॉक्स बंद है वो मल्टीमीडिया वाले ऑप्शन में शेयरिंग वाला ऑप्शन होता है। उस शेयरिंग वाले ऑप्शन के ज़रिए आपके जो भी बंद पड़े हुए चैनल है वो आप चला सकते हो। जिन्हें भी ये सारी चीज़ें जाननी है, पता करनी है कि कैसे 8007 में पेड चैनल चलाना है, तो दोस्तों वो हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में हमारा नंबर आपको मिल जाएगा। और यहाँ पर आप देख सकते हो इस सॉफ्टवेयर का यूज़र इंटरफेस मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों आपको ई कास्ट नाम से एक और नया ऑप्शन यहाँ पर आपको मिल जाता है। तो इसी तरह से दोस्तों ये जो सॉफ्टवेयर है काफ़ी अच्छा सॉफ्टवेयर है। अगर आपको अपडेट करना है तो आप अपने सेट टॉप बॉक्स में अपडेट कर सकते हो। यहाँ पर मल्टीमीडिया में दोस्तों मैं कोड लगा रहा हूँ पंद्रह जीरो सिक्स। तो जैसे मैं पंद्रह जीरो सिक्स लगाता हूँ, यहाँ पर मुझे शेयरिंग, डी क्यू कैम ये सारे ऑप्शन मिलते हैं। तो शेयरिंग वाला ऑप्शन दोस्तों यहाँ पर आपके काम का है। शेयरिंग वाले ऑप्शन के ज़रिए ही आप पेड चैनल देख पाओगे आपके पुराने बंद पड़े हुए सेट टॉप बॉक्स में। तो यहाँ पर दोस्तों ये जो सॉफ्टवेयर है ये आपको काफ़ी अच्छा लगा हुआ लगा होगा। अगर आपको ये सॉफ्टवेयर पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिए, comment कीजिए और अपने यारों दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। Thanks for watching this video.